एक बलास्पुर नाम का गाउं था उसमें छोटी से घर में मोहन और उसकी पत्मी सोशिला रहते थे ए जी हम लोग आज फिर क्या खाएंगे दाल चावल सब खतम हो गया है किचिन में आनाज का एक दाना तक नहीं है भाग्यवान मेरी जितनी भी जम्मपुझी थी सब खतम हो गई अब एक पैसा नहीं बचा मेरे पास मैं रोज काम धुणने चा भी रहा हूं पर कोई काम नहीं मिल रहा है मुझे लगता है हमें आज फिर भूखा ही सोना पड़ेगा भाग्यवान हमारे पास तो कुछ इने खिलाने के लिए है ही नहीं मैं इने जंगल लेके चाता हूं कम से कम वहां खास खाके ये तो अपना पेट भर ले चाहे हम भूखे मरे पर आपको हमारी तो चिंता है ही नहीं आपको सिर्फ दिन भर इनी के चिंता लगी रहती है जाए सोशिला ये बोल कर गुसे में अंदर चली जाती है राम प्यारी इनकी बातों का बुरा मत मानना ये ऐसी ही है बाहर से सक्त पर अंदर से नर्म दिल की मोहन ये कहकर उन्हें जंगल में घास खिलाने ले जाता है मोहन जंगल से लोटने के बाद रोज की तरह काम धूणने शेहर की और निकल जाता है रोज अपनी बकरी को जंगल से खिला करके लाता और खुद भूखा प्यासा काम धूणने निकल जाता एक दिन मोहन कलती से अपनी बकरियों को बिना बांधे ही काम धूनने निकल गया मोहन के जाने के बाद राम प्यारी के दोनों बच्चों ने घर में घुसकर बचा हुआ कल का बासी रोटी जो कि उसकी पत्नी ने आज रात के खाने के लिए बचा के रखा था वो खा गए अहो है है अरे ये कमबख्त बकरी के बच्चे ने हमारे सारे भोजन को खा लिया अब हम लोग क्या खाएंगे रात को सोशिला राम प्यारी के दोनों बच्चों को कसाई घर में बेच आती है और उनको बेच करके जो पैसे मिले होते हैं उनसे वो अपने लिए चान्दी का हार ले लेती है आए हाए ये कितने सुन्दर चान्दी के हार है मैंने इतने सुन्दर हार तो आज तक नहीं देखे चलो ये राम प्यारी के बच्चे कुछ तो काम आए मेरे शाम में जब मोहन घर आया तो उसने देखा कि राम प्यारी बहुत चिला रही थी और आसपास उनके दोनों बच्चे भी कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे अरे भाक्यवान जल्दी आओ, देखो तो राम प्यारी काफी चिला रही है और और इसके दोनों बच्चे भी आ नहीं है सुशिला मोहन का आवाज सुनके जैसे ही बाहर आती है मोहन के नजर उसके गले में चमचमाते चांदी के हार पर पड़ते है अरे भागेवन ये चांदी का हार तुमें किस ने दिया और रामगयरी के दोनों बच्चे कहा है इससे पहले कि सुशिला कुछ बोलती मोहन सारी बात समझ जाता है और वो सुशिला पर बहुत चिलाता है तुम इतनी निर्दय हो गई कि तुमें इस बक्री की ममता भी नहीं दिखाईती और क्या करती मैं जी एक तो हमारे पास खाने के कुछ आनाज नहीं है रोज हमें भूखा ही सोना पड़ता है और तो और आज के लिए जो मैंने कल रात का बासी रोटी बचा कर रखा था वो इस बक्री के दोनों बच्चे ने खा लिये मोहन सोशिला की ये सारी बाते सुनने के बाद दुखी होकर वहां से चला गया सोशिला को अपनी हरकत पर जारा सा भी अफसोस नहीं था कुछ दिन बीद गय सोशिला के मन में फिर पैसो का लालच जगा वो मोहन के काम ढूणने जाने का इंतजार करने लगी जैसे ही मोहन रोज की तरह घर से निकला सुशिला ने तुरंत राम प्यारी को बेचने का मन बना लिया उसने राम प्यारी को उसी कसाई घर ले जाने का सोचा सोशिला जैसे ही राम प्यारी को ले जाने के लिए खोलती है राम प्यारी रश से छुड़ा कर वहां से भाग जाती है और सोशिला भी उसके पीछे पीछे दोड़ पड़ती है अरे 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 राम प्यारी अरे दोनों भागते भागते जंगल के बीचों बीच पहुंचाते हैं वहां उनकी नजर दो चोर पर पड़ती है जो उन्हीं की और देख रहे होते हैं ये कहकर दोनों चोर सोशिला की और दोड़ परते है दोनों चोरों को अपनी और बड़ता देख कर सोशिला घबरा जाती है और आनन फानन में जान बचाने के लिए भागने लगती है दोनों जैसे ही उस पर जपटा माने की कोशिश करती है उसकी वफदार बकरी दोनों पर ही अपने सिंग से हमला कर देती है और दोनों को नीचे गिरा देती है सुशिला वहां से बचकर जैसे तैसे भागती है लेकिन दोड़ते दोड़ते रास्ते में पड़े एक पत्थर से ठोकर खाकर वही नीचे जमीन पर धड़ाम से गिर जाती है तभी मोहन शहर से वापस लोट रहा था उसे अभास हुआ कि उसकी पत्नी किसी मुसीबत में है वो दोड़ा दोड़ा अपने घर पहुँचा पर सुशिला वहां नहीं मिली उसने चारों तरफ देखा पर फिर भी सुशिला उसे कहीं नहीं दिखी चारों तरफ ढूनने के बाद मोहन जंगल की तरफ भागा मोहन जैसे ही वहां पहुचा उसने देखा कि दो चोर सुशिला पे हमला करने ही वाले है उसने अगल बगल नजर घुमाई और सामने पड़े नारियल से उनमें से एक चोर को जोर से फेक कर वारा किस ने किया ये बॉस उसने पकड़ो सकरो आज इसको जिन्दा नहीं छोड़ना है दोनों चोरों ने मोहन को पकड़ लिया नई नई पलेट छोड़ देजे उसे पलेट छोड़ देजे मोहन मोहन बॉस के कहने पर पपलू सोशिला को पकड़ लेता है वो जैसे ही चाकू से मोहन को माने जाहिरा होता है वैसे ही उन्हें पुलीस की साइरन सुनाई देने लगती है और वहाँ पुलीस आ जाती है दोनों चोर मोहन को छोड़ कर भागने के लिए जैसे ही जाते हैं पुलीस उन दोनों को पकड़ लेती है अब है रुकज्जा बेटा इतनी भी क्या जल्दी है चल तुझे तेरे मासी के घर सेर करवा के लबता हूँ कॉंस्टेबल डाल दोनों को गाड़ी में चल अबे चल सेर के चंगुल से बचपाना ना मुम्किन है हमें माफ करिये मैडम आप लोगों को हमारे वज़ा से बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ा ये दोनों बहुत ही खुंकार चोर है जेल से कल रात को ही बागे है हमने इने सुबा धर ही लिया था लेकिन ये हमें वहां से चक्मा देकर बाग गए वो तो अच्छा हुआ कि हमने इनके कपड़ों में GPS ट्रांस्मिटर फिट किया था जिससे हम इनकी लोकेशन जान पाए और इनने पकड़ लिया नहीं नहीं सर हमें तो आपका धन्यवाद करना चाहिए अगर आप आज टाइम पे नहीं आते तो पता नहीं हम लोगों के साथ क्या हो जाता आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया पुलीस दोनों चोरों को गाड़ी में बठाकर वहां से ले जाती है तभी उनकी राम प्यारी दोड़ते दोड़ते वहां पहुंचती है और उन दोनों से लिपट जाती है राम प्यारी को देख कर सुशिला को अपनी गलती का एसास होता है और राम प्यारी से लिपट कर जोर जोर से रोने लगती है इस तरह ये कहानी यही पर समाप्त हुई आपको ये कहानी कैसे लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मलते हैं पर अगली वीडियो में धन्यवाद